महाराष्ट्र में नए सोयाबीन की आवक बढ़कर 2500 से 3000 बोरी के करीब होने लगी है। महाराष्ट्र में नया सोयाबीन उनचास सौ से लेकर तिरपन सौ रुपये प्रति क्विंटल तक बिक रहा है। महाराष्ट्र में नए सोयाबीन की आवक को देखते हुए स्टॉकिस्टों में फिलहाल घबराहट बढ़ गई है, जिससे पुराने मालों में बिकवाली देखने को मिल रही है। वहीं मध्य प्रदेश में गुरुवार को पुराने सोयाबीन की आवक बढ़कर करीब दो लाख बोरी पर पहुँच गई, जिससे सोयाबीन की कीमतों में जोरदार गिरावट आई है। प्लांचो खरीदी सोयाबीन के भाव करीब 250 से 300 रुपए नीचे बोले जाने लगे। वहीं प्लांट खरीदी भाव नीचे में सत्तावन सौ रुपए से लेकर उनसठ सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल तक पहुँच गया। इधर छावनी मंडी में सोयाबीन के भाव नीचे में छप्पन सौ रुपए तो ऊपर में अट्ठावन सौ रुपए प्रति क्विंटल तक देखने को मिले और सोया तेल में भी ऊँचे दामों पर ग्राहकी कमजोर होने से भाव में गिरावट रही। सोयाबीन तेल इंदौर दस रुपये घटकर बारह सौ पच्चीस से बारह सौ तीस पर, जबकि पाम तेल बारह सौ चालीस रुपये प्रति दस किलो रह गया। दूसरी ओर अमेरिकी कृषि विभाग के मुताबिक निजी निर्यातकों ने 2022-23 विपणन वर्ष के दौरान चीन को डिलीवरी के लिए पाँच लाख सत्रह हजार टन सोयाबीन की बिक्री की सूचना दी है। ब्राजील की खाद्य सप्लाई और सांख्यिकी एजेंसी कोनाब ने एक अनुमान जारी किया है कि 2022-23 विपणन वर्ष में देश की सोयाबीन की फसल रिकॉर्ड एक सौ पचास दशमलव तीन छह मिलियन टन हो जाएगी। Bureau report, market times TV.